घर में आखिर कौन सी फोटो कहाँ लगानी चाहिए, कौन सी तस्वीर होती है घर के लिए शुभ, जाने तस्वीर से जुड़े वास्तु नियम। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने घर को सजाने, शुभता और सौभाग्य को बढ़ाने के लिए अपने घर की दीवारों पर तमाम तरह की तस्वीरें लगाता है, लेकिन ऐसा करने से पहले किसी भी तस्वीर को सही दिशा में लगाने का वास्तु नियम जरूर जान लेना चाहिए, अन्यथा आपको लाभ की जगह नुकसान झेलना पड़ सकता है। फिर चाहे वो आपकी आंखों को सुकून देने वाली तस्वीर या पेंटिंग हो या फिर दैवीय कृपा बरसाने वाली भगवान की फोटो। आइए वास्तुशास्त्र के अनुसार जानते हैं कि घर में किस दिशा की दीवार में कौन सी फोटो को लगाने से शुभता, सकारात्मक ऊर्जा और ईश्वरीय कृपा प्राप्त होती है। एक, वास्तु के अनुसार यदि आपको अपने घर में उगते हुए सूर्य की फोटो लगाना हो तो हमेशा पूर्व दिशा लगाना चाहिए, क्योंकि पूर्व को ही भगवान सूर्य की दिशा माना गया है। मान्यता है कि पूर्व दिशा में प्रत्यक्ष देवता भगवान सूर्यदेव की फोटो लगाने से घर की सकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि होती है और सुख, सौभाग्य और आरोग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दो, वास्तु के अनुसार यदि आपको अपने घर में परिवार की फोटो लगाना हो तो उसे हमेशा उत्तर पूर्व दिशा की दीवार पर लगाएं। मान्यता है कि उत्तर दिशा में फैमिली फोटो लगाने से रिश्तों में प्रेम और सामंजस्य बढ़ता है। तीन, कभी भी फैमिली की ऐसी फोटो न लगाएं जिसमें सिर्फ तीन लोग शामिल हों। वास्तु के अनुसार दीवार पर परिवार के तीन सदस्यों या फिर तीन दोस्तों वाली फोटो को शुभ नहीं माना जाता है। चार, घर की पूर्व दिशा में बच्चों की तस्वीर लगाने से बच्चे पढ़ाई में तेज होते हैं और उनका भविष्य भी उज्जवल होता है। अगर आप परिवार में खुद को अकेला महसूस कर रहे हैं तो अपनी कुर्सी के पीछे पहाड़ या पर्वत की तस्वीर लगाएं। पाँच, हिंदू धर्म में माँ लक्ष्मी को धन की देवी माना गया है। ऐसे में आर्थिक संपन्नता के लिए अपने घर की उत्तर दिशा में कुबेर या माँ लक्ष्मी की तस्वीर लगानी चाहिए। तस्वीर ऐसी होनी चाहिए जिसमें माँ लक्ष्मी बैठी हुई हो और उनके हाथों से धन वर्षा हो रही हो। इससे व्यक्ति को पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। छह, वास्तुशास्त्र में माना गया है कि तैरती हुई मछलियां जीवंतता का प्रतीक हैं। मछलियों की तैरती हुई फोटो घर में लगाने से परिवार के सदस्यों को लंबी उम्र का वरदान मिलता है। गाय की तस्वीर उसके बछड़े के साथ लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है।
सात, वास्तु के अनुसार किचन में मंदिर नहीं बनाना चाहिए, लेकिन यदि आप चाहें तो वहां पर मां अन्नपूर्णा की तस्वीर लगा सकते हैं। आठ, वास्तु के अनुसार दिवंगत लोगों की फोटो को कभी भी ईशान कोण में बने पूजा स्थान में नहीं रखना या लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार दिवंगत या फिर कहें मृत लोगों की तस्वीर को दक्षिण दिशा में लगाना चाहिए। नौ, वास्तु के अनुसार यदि आपकी विवाह के लंबे समय बाद तक संतान सुख की प्राप्ति नहीं हुई है तो आप अपने बेडरूम में किसी हंसते हुए बच्चे की तस्वीर लगा सकते हैं। अपने वैवाहिक जीवन में प्रेम और सामंजस्य में को बढ़ाने के लिए आप अपने जीवन साथी के साथ हंसती हुई फोटो या फिर राधा कृष्ण की फोटो लगा सकते हैं। वास्तुशास्त्र में कहा गया है कि बेडरूम में जीवन साथी की तस्वीर व्यक्ति को अपने सिरहाने की ओर लगानी चाहिए। ऐसा करने से वैवाहिक जीवन में कलह नहीं होने की बात कही गई है। दस, यदि आप अपने कारोबार में वृद्धि और लाभ चाहते हैं तो कभी भी अपने व्यावसायिक स्थल पर बैठे हुए गणपति, माता लक्ष्मी आदि की तस्वीर न लगाएं। इसी प्रकार घर के भीतर कभी भी इनकी खड़ी हुई तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। ग्यारह, दौड़ते हुए घोड़े सकारात्मकता को दर्शाते हैं। घर में पॉजिटिव एनर्जी बनाए रखने के लिए दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर जरूर लगाएं। ध्यान रखें कि तस्वीर में सात घोड़े होने चाहिए। ये तस्वीर लगाने के लिए दक्षिण दिशा सबसे अच्छी होती है। घर में न लगाएं ऐसी तस्वीरें। एक, घर में शेर, बाघ, बंदर, सांप, गिद्ध, कौवा, उल्लू, भालू, सियार, सुई या मगरमच्छ जैसे हिंसक जानवरों की तस्वीरें लगाने से परिवार के लोगों का व्यवहार भी हिंसक हो जाता है। इससे परिवार में झगड़े होने लगते हैं। दो, वास्तु के अनुसार कभी भी अपने घर के किसी भी कोने में डूबते हुए सूरज, उदास बच्चे, हिंसक जानवर, महाभारत युद्ध, डूबते हुए जहाज आदि की फोटो नहीं लगाना चाहिए। वास्तु के अनुसार ऐसी तस्वीरें घर में नकारात्मकता और अवसाद पैदा करती हैं। तीन, महाभारत या किसी युद्ध की तस्वीर लगाने से परिवार के लोगों में मतभेद और झगड़े बढ़ने की संभावना रहती है। चार, घर में किसी भी समाधि या मकबरे की तस्वीर लगाने से मन में नकारात्मक भाव आने लगते हैं, जिससे आत्मबल कमजोर होने लगता है। पाँच, डूबती या लहरों में डगमगाती हुई नाव का फोटो लगाते से परिवार में तनाव बढ़ता है और वास्तु दोष उत्पन्न होता है। छह, बहते हुए पानी, झरना या फिर फव्वारे की तस्वीर लगाने से धन की काफ़ी फिजूल खर्ची होती है।
सात, नटराज शिव की तस्वीर घर में लगाना अशुभ माना गया है। नटराज करते हुए भगवान शिव की तस्वीर या मूर्ति लगाना विनाश का सूचक है, इसलिए इस तस्वीर को घर में नहीं रखना चाहिए। आठ, माता लक्ष्मी की खड़ी तस्वीर घर में नहीं लगानी चाहिए, इससे धन संचित नहीं रहता है, इसलिए बैठी हुई लक्ष्मी की तस्वीर ही पूजा घर में रखनी चाहिए।
यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।